नमस्कार, आज मैं फिर आपके सामने मेरट की एक और क्राइम की घटना लेकर उपस्चित हुआ हूँ, मैंने आपको बताया था कि मैंने 2 मई 2018 को SSP मेरट का पदभार ग्रहण किया था, कल एक मैंने आपको बहुत ही इंपोर्टेंट घटना बताई थी जो मेरे आने के पहले, मेरे जोईन करने के पहले, NS58 पे एक नव विवाहिता बहु, नव विवाहिता बहु, नव विवाहिता महिला यह लड़की की लूट के साथ हत्या कर दी गई थी, टीन तारिकों आफिस में जब समाने रूप से आफिस का काम का शुरू हुआ, जो लोग मेरट से परचित होंगे वहाँ पर बड़ी संख्या में लोग सुबह आफिस में, अधिकारियों के जफ्तर में आते हैं, यह बताया गया कि साथ एक एंजियो है, एक प्रतिष्टित एंजियो है, जो सेक्स वरकर्स पर काम करती है, उसकी एक महिला प्रमुक हैं, वो अपने साथ कुछ लोगों को लेकर आई हैं, बाकी लोगों से मिलने के बाद जो पहले आये थे, उनको भी बुलाये गया और उनसे पूछा गया कि वो किस प्रियोजन से आई हैं, वो खुद भी थी, उनके साथ चार-पांच सेक्स वरकर्स भी थी, जो अलग-अलग, जो मेरट के अलग-अलग इलाकों में अपने-अप के बारे में जानते हैं, वो जानते होंगे कि कबारी बजार वहां का रिड लाइट एरिया है, बहुत पुराना, बहुत फेमस, और एक जमाना था जब वहां पे कोटों के लाइसेंस दिये जाते थे, इस तर पे, लेकिन उसके पीछे की मन्शा थी, कि रिर्त और कला, कि जो वो सेक्स वर्कर्स के लिए एक बड़ी मंडी हो गई, बड़ा बाजार हो गया, समय समय पर लखनू और दिल्ली दोनों से ही महिलाओं को लड़कियों को रिस्क्यू करने के लिए, जो अलग-अलग प्रांतों से लाई जाती हैं, और जबरजस्ती इस देह व्यापार में ध केल दी जाती हैं, उनको रिस्क्यू करने का काम, यह और्गनाइजेशन्स करती हैं, प्रितनित मंडल ने बताना शुरू किया कि साब गंभीर घटना 30 अप्रेल, यानि मेरे आने के तीन दिन पहले यहां पर हुई है, कबाड़ी बाजार के कोठा नंबर 9 में, जो उसकी माल इंट्रड़क्री प्रेस होती है किसी भी अधिकारी के लिए, और उसके बाद अधिकारियों की मीटिंग हुई थी, तो उसमें इस घटना का कोई जिकर नहीं आया था, मेरे पास एस्पेसिटी वी उसम बैठे हुए थे, और भी कुस अधिकारी बैठे हुए थे, मैंने कव कोटोहल से उनकी तरफ देखा और पूछा ये क्या मामला है, तो लोगों ने बताया कि हाँ साथ तीस तारीक को शाम को जरीना की हत्या हुई थी, कोठे के ऊपर, मतलब कोठे के भीतर उसकी हत्या कर दी गई थी, उसे सिर में गोली मारी गई थी, मेरी इस अचंबे को मेरे कोटोहल को देखकर जो सेक्स वर्कस के साथ आई भी थी, उन्होंने का साब हम लोग जानते हैं या आप तक बात नहीं पहुचेगी, क्योंकि हमारी पैरवी करने वाला कोई नहीं है, हर दिन शाम को छप छपा के शहर के जाने कितने नामी गिरामी लोग आते हैं, लेकिन व हमारा कोई प्रेशर गूर्प नहीं है, नहीं हम यहाँ पर कोई प्रतिश्चित किसी और्गनाजेशन के सदस्य हैं, हम उस कम्यूनिटी से हैं जिसका सभी लोग उपयोग करना चाहते हैं, लेकिन पैरवी करने के नाम पर उन्हें सोसाइटी में बदनाम होने का डर सताने लगता है, उसकी बात सुनकर मुझे भी थोड़ा सा अजीब सा लगा और उसकी बातों में लोगों की बातों में बहुत भय था, क्रोध था और बहुत बेवसी थी, वो यह भी कहने लगी कि देखे साब, शहर में और कहीं पर भी तमाम लूट, तमाम डकैती या तमाम हत्या और ये जोड़ जोड़ देकर ये बात कह रही थी, कि साब ये इसको लोग गंदा धंदा कहते हैं, लेकिन इस गंदे धंदे में सबसे ज़्यादा इमानदारी है, मैं उनकी बातें सुन रहा था, कि वो किस तरह से, कितनी बेवसी से, कितनी लाचारी से ये बता रही हैं, कि उनकी एक बड़ी उनका, उनमें से जो जिनका इस्थान प्रमुख रहा होगा, जरीना बेगम, उनकी हत्या हो गए और पुलिस ने हाथ पैर भी नहीं चलाए, फिर मैंने उनसको दिलासा दिलाई कि नहीं, हत्या हत्या है किसी की भी और महिला की हत्या तो और जगलने और गंबीर अपराद है, महिला कौन है, क्या है, इससे कोई लिना देना नहीं, और कानून की किताबों में हत्या हत्या है, सभी हत्या एक तरह की होती है, और महिला है सबी महिलाएं समान हैं महिलाओं का सभी समाज में आधर होता है और इस तरह की बातें कहें कि मैंने उनको विदा किया जब यह पब्लिक से मिलने का समय खतम हुआ तो मैंने वहीं पर समंदित ब्रह्मपुरी ठाने में यह है कबाड़ी वाजार ब्रह्मपुरी ठाने के ठाना सीओ ब्रह्मपुरी एस्पिसिटी और इन सभी लोगों को बुलवाया क्राइम ब्रांच के लोगों को वहीं आफिस में बुलवाया इनसे पूछा कि क्या मामला है क्या क्या हुआ था कैसे हुआ था उन्होंने बताया सब शाम की बात है दो लड़के कोठा नंबर 9 पे आये और वहां थोड़ी देर तक उनसे शायद कोई भहस हुई जो कोठे की मालकिन थी जरीना से और उसके बाद जाने क्या हुआ कि गोली चली जरीना को गोली लगी वहां चीक पुकार मच गई लोग भागने लगे और ये दोनों लड़के वहां सीडियों से उतर कर गलियों में होते हुए भाग गए ब्रह्मपूरी के सो से पूछा तो उसने भी थोड़ा बेसिक वरक किया था और उसने यह बताए कि साब हमने जो वहां पर कबाडी बजार बहुत डेंस लोकेल्टी में यह बाजार है चोटी-चोटी बहुत धेर सारी दुकाने हैं बहुत ज्यादा द आर्मी से जो कबाड बेशे जातें हैं आर्मी से जो कबाड निकलते हैं पुरानी वर्दियां उनके तमाम और अलग-अलग चीजांकी दोहां दुकान थी तो इसो ब्रह्मपूरी ने इतना बेसिक वरक किया था कि दुकानों पे जो सी सी टीवी लगे हुए थे उनसे थोड स्थानी पुलिस इसमें बहुत कुछ कर नहीं पा रही है कोई बहुत सुराग नहीं मिल पा रहे हैं और वैसे भी भले ही कोई पैरवी करने के लिए धरना प्रदर्शन नहुआ हो वहां मेरट में लेकिन अखवारों और टीवी ने इसको बहुत प्रमुक्ता से उठाया था कि एक सेक्स वरकर की कोठे पर हत्या की गए नहीं कि लिन्दाले हत्या की गए गोलियों से हत्या की गए जिस तरह की ख़बरें चलती हैं आप अच्छी तरह से आउगत हैं उस तरह की खबर नहीं चल लाइंगी तो इसको देखते हुए STF को STF के काई मेरट में भी है और उसका आफिस है पुलिस लाइन में और अच्छे नंबर्स हैं उसमें बहुत अच्छे आफिस भी पोस्टेड हैं मेरट में STF में उन से रिक्वेस्ट की गई थी तो उनके पास टेक्निकल सपोर्ट जिला पुलिस ज़्यादा रहता है मैं तो कि उसका फाउंडर मेंबर हुँ मैं जानता हूं कि टेक्निकल सपोर्ट सबसे ज़्यादा आज की तारीख में अगर किसी यूनिट के पास है तो वो STF और ATS के पास है तो फिल्ड वर्क के लिए तो पुलिस स्थानी पुलिस काम करती है लेकिन टेक्निकल सपोर्ट के लिए उसे हर हाल में STF की साहता लेनी पड़ेगी अगर्ल शेक्स वर्कर्स का जो यह जो पुविनूटी थी पूरी वहां पर ब्रह्म पूरी के सो से मैंने यह भी कहा कि पहले यह देख लिजें ऐसा नहों कोई इनकी आपस की राइवरली हो क्योंकि महां राइवरली होती जरूर है लेकिन उसने भी बताए कि साफ राइवरली कितनी भी हो लेकिन इस तरह की हत्या या इस तरह की बारदात होती नहीं है यह भी बताए कि साफ सेक्स वरकर से संबंद या सेक्स वरकर के चक्र में शहर के सिर्फ अखवारों और टीवी और सोशल मीडिया सोशल मीडिया में इसका बहुत ज्यादा हला था अभी तक पुलिस कुछ नहीं कर पाई पुलिस हाथ पर हाथ रखे बैठी हुई है पुलिस के खाली हाथ तमाम तमाम जो इस तरह से जो शब्द इस्केमाल किये जाते हैं पु इस तरह से उनके बेवसी जलक रही थी कि साब दीखे हमारी मदद करने वाला कोई नहीं है रात में भीड तो बहुत लगती है लेकिन हमारे साथ कोई भी ऐसा सम्मानिक व्यक्ति शहर का नहीं आया जो इस हमारे प्रितनित मंदल में शामिल हो तो कृपा करके हमारे जरीना वेगम की हत्यारों का पता करिये और उनके उनको सजा देलाए तैह हुआ कि जो सी सी टीवी फुटेज इस अबरहम पूरी ने निकाली थी जो बहुत साफ नहीं थी है जिन चेहरा जिसमें पहचान में नहीं आ रहा था उनको सौफ्ट्वेर के माध्यम से थोड़ा सा क्लिय फिर उनके 30 से 1 मिनट के अलग अलग फुटेज बना लिए जाए तीस से 1 मिनट का मतलब यह था कि उनको वाट्सप पर ताकि आराम से भेजा जाए यह भी वहां स्पी सिटी और इस पी आरे दोनों को यह बताया गया कि जब यह तीस से के एक मिनट के फुटेज मिल जाए त कि उनको भेज दिया जाए बेजने के बाद वाइरलेस सेट पर आप सभी थाना देख्षियों को यह बता दीजे कि वह अपने मातहत सभी चौकी इंचार्जों सभी सभी इंस्पेक्टर्स और बीट के सभी कॉंस्टेबिल्स तक वाट्सप पर यह वीडियो जो क्लिपिंग हैं वो भेज दें इस पूरी कवायद में पूरी प्रॉसेस में बहुत लगेगा एक घंटा लगेगा और एक घंटे में नीचे तक डाउन दे लाइन यानि सभी सिपाहियों पर बीट के सभी कॉंस्टेबिल्स तक और बीट के सभी सभी सब इस्पेक्टर्स तक वह सीची ट तरह के वET्टिउों से अच्छे बुरे दोनों वेक्तिवों से बीट कॉंस्टे इच्श का अच्छा संपरक हूता है अच्छा संवआध होता है और शायद यही वजर है कि जो बीट के वैवस्त्ता रौत तरप देश पुलिस की है बिलकर अनोखी है और बीट कॉंस्टेब सब से पहले किसी घटना की सूचना मिलती है और किसी घटना में जो अपराधी समलित होते हैं उनकी भी सूचना यही होंगे तो हो सकता है पता लग जाया अगर मेरट के बाहर के होंगे तो इस एक्ससाइज से भी उनका पता लगा पाना बहुत मुश्किल होगा बैराल यह रात में करीब एक बज़े के आसपास मुझे दोनों अधिकारियों ने बताया कि साब अब डाउन दे लाइन सभी क सिस्टम काम कर रहा था और जो मोबाइल फोन्स की बात है एंड्रॉइड फोन्स की बात है इनका बहुत अच्छे से पुलिसिंग में इस्तेमाल शुरू हो हर जगह हुआ था अलग अलग तरह से हुआ इस पर्टिकुलर केस में भी यह एक आईडिया आया था कि हो सकता है य और फिर अपने अपने कॉंटेक्स को दिखाएं फिर वह पहचाने यह बड़ा लंबा प्रोसेस है और पता नहीं पता लगेगा भी कि नहीं पता लगेगा इससे बढ़िया तो यह है कि हमारे जो सुब मित्रगण हैं इलेट्रॉनिक चैनल में इलेट्रॉनिक मीडिया में उनको यह क्लिपिंग उपलब्द करा दी जाए तो वह अपने अपने टीवी पर चला देंगे और हो सकता है कि इन लड़कों की कोई पहचान शहर के या जिले की किसी कोने में कोई कर लें लेकिन साथी साथ उसका कंट्रडिक्शन भी आया कि साब यह ठीक इसलिए नहीं रह गया है तो ऐसे में वह भाग जाएंगे फिर जल्दी हमारे हाथ नहीं आएंगे जब तक और कुछ दूसरी बड़ी घटना नहीं हो जाती चीजे नीचे दब नहीं जाती तब तक वह वापस नहीं आएंगे और इससे हमारा नुक्सान होगा तो फिर एक राय हो कि यही बात यह बात मानी गई कि वाटसेप पर ही यह क्लिपिंग को सर्कुलेट किया जाएं जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक देड़ वजे रात कि सब काम हो चुका था दिन में सवेरे सवेरे से दो पहर तक बराबर यह पूस्तांच वारलेस सेट पर होती रहे कि क्या किसी को कुछ पता लगा कि नहीं पता लगा लेकिन यह आइडिया क्लिक कर गया गया है दो पहर बात कोतवाली पुलिस को इस्पेक्टर कोतवाली को यह सूशना मिल गई कि थाप यह लिए गये हैं यह कुटवाली थाना छेत्र के ही रहने वाले थे तुरंत स्टीएफ को इसके बारे में बताया गया कि हमने इन दोनों को इसी तरह से पहचाना है और बिल्कुल सही पहचान हुई है जनता कि जिस वेक्ट दिने बताया है उसने कहा ही हमारे मोहले के ही लड़के है उसके साथ उन्होंने भी लोकेट कर लिया कि साथ बिल्कुल सही लोकेट किया गया हमने भी से लोकेट कर लिया था इनके नंबर हमें मिल गए थे हमने इनके नंबर लगा दिये हैं और उमीद है कि गयो दिन में हम सक्सेस हो जाएंगे STF के उपने रिक्षक अरून निगम उनके साथ एक टीम इसी काम के लिए मुख्याले से डीजीपी मुख्याले से लगाई गई थी आजी STF साहब ने लगाया था कि आप इसमें जिला पुलिस की मदद करेंगे और फिर जब उनको भी नंबर मिल गया और नाम पता उसका पता लग गया तो चुपचाफ उसकी लोकेशन का पता करने में पूरी टीम जिला पुलिस की ब्रमपुरी की पुलिस और STF के उतमे रिक्षक अरून निगम की टीम ने इस पे काम करना शुरू किया और शाम को शौप्रिक्स मॉल वहाँ पर एक बहुत फेमस मॉल है मेरट की तरफ से शौप्रिक्स मॉल की तरफ जब जाते हैं तो वहाँ जो इनकी सुचना के हिसाब से वहाँ पर कुछ खरीदारी करने के लिए ये दोनों अपनी मॉर्ट साइकल से आएंगे और पहचानने वाले आदमी को भी साथ में रखा गया हलांके नंबर सुनके लिसनिंग पर सुने जा रहे थे और फिर वही हुआ इन दोनों को वहाँ गिरिफ्तार कर लिया गया जो गिरिफ्तार किये गए उनका नाम था बिलाल सन अफ दीन मुहम्मद रिजडेंट आफ सब्जी वाली गली सोहराब गेट सराइ बहलीम कोत्वाली मेरट और दूसरा था नावेद सन अफ चान्द रिज अप्राइल वाली मज्जित के पास सोहराब गेट सराइ बहलीन और कोत्वाली इनको क्राइम ब्रांच के आफिस ले आया गया इनसे पूस्तांच शुरू हुई कि आखिरकार क्या माज़रा था क्या मामला था कि एक महिला को इन लोगों ने कोटे पर गोली मार दी शुरवा हुई-पातें सही-सही पता लग जाती है है हाँ उनके इननों ने जो बताया है वो वोस ही है या अभी भी गुमा रहे हैं तो जो बात गटए-दो गटए बाद सही-सही निकल के आई तो उन्होंने बताया कि सब हम लोग कोटा-9 नो के रेगूलर ग्रार हैं हम बfigा रहते उस दिन भी हम लोग वहाँपर गये वहाँ उस दिन जरीना ने ज़्यादा पैसों की माँख की हम लोग में पास उतने पैसे नहीं थे सुर और हम लोग कोई एसा नहीं है जिसे आप मतलब गैर हैं या हम जिसको आप पहचांतिं नहीं पैसा हम फिर हम जितना पैसा हमारे पास है वो हम से ले लिया जाए इस पर जरीना भड़क गई उसने गाली देना शुरू किया और उसके बाद भिखमंगी जैसे शब्दों का प्रियोग जरीना ने करना शुरू कर दिया आवाज लगा के उसने अपने जो और उनकी सहयोगी सेक्स वरकर्स थी लड़किया थी उनको भी बला लिया और उनके सामने ही बहुत जोर जोर से गाली देने लगा बिलाल और जावेद का ये नावेद का ये कहना था कि उनमें से जिनके हम लोग रिगुलर रहक हैं वो लड़किया भी थी और उन्हीं के सामने उसने जलीज करना शुरू किया और कहने लगी फॉरण कोठे से बाहर निकल जाओ उसके बाद चिलाते चिलाते हद तब हो गई जब उसने कहा कि ये कोठे हैं ये रईसों की शान है और तुम कटोरा लेके कोठों पर आये हो क худोरा लेकर कोठों पर नहीं आया जाता इसलिए फूरं तुम इसे बाहर हो जा और उस्सने लड़कियों से कहा कि इसको धक्का दे के बाहर करने के लिए तो इतनी बेज़ती बर्दास्थ नहीं कर पाये और बिलाल ने तमंचा निकालकर जरीना के सिर में गोली मार दी और वहां से दोनों जब भगदर हुई तो वहां से दोनों भाग गए एक छोटी सी बात और एक महिला की जान चली गए सेक्स वरकस का वो प्रतनीज मंडल जो आया था वो बार-बार यही कह रहा था हमारे हाँ यह सब नहीं होता है इस तरह के क्राइम हमारे कोटों पे नहीं होते हैं हम जो करते हैं वो दुनिया जानती है यह हमारे पेट पालने का साधन है इस तरह की बाते हैं वो उस दिन बहुत इमोशनल बाते ही लोग कर रही थी और ऐसे अगर लोगों को गूलियों से मारा जाता रहेगा तो ये सदियों से चली आ रही ये परंपरा खतम हो जाएगी ये उसका पॉइंट अब भी उता समाज इसके बारे में क्या सूचता है इसके बारे में मैं कुछी पुणी नहीं करता लेकिन एक महिला की जान चली गए 30 अप्रेल को शाम को ये घटना हुई थी और 4 मई को ये दोनों हत्यारे पकड़े गए आज बस इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद जय हैं